वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to study for civil services backup channel. मेरा नाम सुमेधा ग्रेरी है और ज्योग्राफी के सेशन में हम पढ़ रहे थे LAYERS OF ATMOSPHERE। ठीक है, हमारा एटमॉस्फेयर यानी हमारा जो वातावरण है या जो, अ, अपर हम कहेंगे अपर लिमिट है हमारे एटमॉस्फेयर की, वो कब कितने एक्सटेंडेड है, लगभग सी लेवल से 10,000 किलोमीटर ऊपर जो है तक एक्सटेंडेड है। और कितने लेयर्स में डिवाइडेड है, वो टोटल 5 लेयर्स में डिवाइडेड है। ठीक, जो हमारा लगभग सारा फेनोमिना होता है ना, वेट होता है ना हमारा अर्थ का, ये एटमॉस्फेयर का वेट है, ये सारी चीज़ें आपकी जो टोटल 32 किलोमीटर है ना सी लेवल से, 99% वेट आपका एटमॉस्फेयर का वहीं पे जो है एग्जिस्ट करता है। तो जो 5 लेयर्स हैं हमारी वो कौन-कौन सी हैं, नीचे से ऊपर क्रम, क्रम में जाएँगे, ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर, मेसोस्फीयर, थर्मोस्फीयर और एक्सोस्फीयर। ठीक, कल हमने डिस्कस किया था पहला लेयर, सबसे लोअर मोस्ट और सबसे इंपॉर्टेंट लेयर यानी ट्रोपोस्फियर के बारे में। क्या डिस्कस किया था हमने कि जितने भी वेदर फिनोमिना होते हैं आपके, ठीक है, सारे वेदर फिनोमिना आपके कहाँ ऑकर होते हैं, ट्रोपोस्फियर में ही ऑकर होते हैं। लगभग इक्वेटर से 18 किलोमीटर तक की इसकी दूरी होती है और 6 से 8 किलोमीटर पोल्स पे। ठीक, इसका टेम्परेचर जो है डिक्रीज होता है इंक्रीज होने की हाइट से, जैसे जैसे हाइट इंक्रीज होगी टेम्परेचर डिक्रीज होगा। अब नॉर्मल रेशियो में कितना है, 165 मीटर पे 1 डिग्री सेल्सियस डिक्रीज होता है, नहीं तो अमूमन 1000 मीटर पे 6.5 डिग्री सेल्सियस डिक्रीज होता है टेम्परेचर। इस फेनोमिना को increasing height with decreasing in temperature को क्या बोलेंगे, नॉर्मल लैप्स रेट। ठीक है, ये था आपका पहला लेयर जो है ट्रोपोस्फियर। अब आ जाते हैं सेकंड मोस्ट लेयर पे जो कि आपकी स्ट्रेटोस्फियर। ठीक है, अब temperature remains stable at the beginning of this layer but it only starts increasing after the height of 20 kilometers. मतलब जब हम इस लेयर में घुसते हैं, एंटर करते हैं, तो पहले कुछ दूरी तक क्या होती है, टेम्परेचर नॉर्मल रहती है, स्टेबल रहती है। पर जब 20 किलोमीटर से ज़्यादा की हाइट हम अटेन करते हैं तो सडन क्या होता है, चेंज आता है टेम्परेचर में due to presence of what, due to presence of ozone layer. ठीक है, जो कि क्या करती है, अल्ट्रावायलेट किरणों को, रेडिएशंस को एब्जॉर्ब करती है। तो उसकी प्रेजेंस की वजह से क्या होता है, हमारा टेम्परेचर में एक सडन चेंज आता है। ठीक, तो यहाँ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आपकी जो ओजोन लेयर है वो किस लेयर में, किस लेयर में एटमॉस्फेयर के प्रेजेंट होती है, तो स्ट्रेटोस्फियर में प्रेजेंट होती है। This layer of the atmosphere is almost free from the weather distribution, hence it is preferred by pilots to fly the airplane. अब एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट जो 72 बार आपके पेपर में पूछा जा चुका है, आगे भी 72 बार पूछा जाएगा, क्या कि एयरप्लेन, एरोप्लेन्स वो किस लेयर में फ्लाई करते हैं, तो एरोप्लेन्स आपके स्ट्रेटोस्फियर में फ्लाई करते हैं। रीजन क्या है, रीजन होगा ना कुछ, तो क्या रीजन है, रीजन ये है क्योंकि यहाँ पे कोई वेदर फिनोमिना ऑकर नहीं होता है, वेदर डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता है, कोई प्रॉब्लम्स नहीं ऑकर होती हैं, इस वजह से ये लेयर क्या माना जाता है, परफेक्ट माना जाता है एरोप्लेन्स के लिए। यहाँ पे और क्या एक बहुत महत्वपूर्ण चीज है, यहाँ पे ओजोन लेयर की प्रेजेंस है। ठीक है, अब नेक्स्ट पे आ जाते हैं। तीसरी लेयर आपकी मेजोस्फीयर, ये आपकी 50 किलोमीटर से लेके 80 किलोमीटर तक की दूरी तय करती है, डिस्टेंस होती है इसकी। टेम्परेचर जो है यहाँ पे भी इंक्रीज हाइट के साथ क्या होता है, डिक्रीज होता है। इस फिनोमेनन को हम कहते हैं क्या है, नॉर्मल लैप्स रेट, ठीक है। और कब तक, कितने डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर यहाँ पहुँच जाता है, अप टू 100 डिग्री सेल्सियस, ठीक, which is the minimum temperature of the atmosphere. Atmosphere का क्या है, ये मिनिमम टेम्परेचर है, ठीक है। जैसे जैसे हाइट इंक्रीज होगी वैसे वैसे टेम्परेचर क्या, क्या होता है, डिक्रीज होता चला जाता है, ठीक। ये था आपका मेजोस्फीयर। फिर आ जाते हैं आयोनोस्फीयर पे। किस पे आते हैं, आयोनोस्फीयर पे आ जाते हैं। क्या है ionosphere? It extend from 80 kilometres तो 640 किलोमीटर्स, 80 से लेके लगभग साढ़े छः सौ यानी 640 किलोमीटर तक लगभग ये एक्सटेंड करता है आपका आयोनोस्फीयर। अब ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेयर है। क्यों है इंपॉर्टेंट? इलेक्ट्रिकली चार्ज, चार्ज या फिर हम कहेंगे आयनाइज्ड पार्टिकल जो होते हैं ना, वो इसी लेयर में फाउंड होते हैं और इसी वजह से इसको क्या बोलते हैं हम, आयनोस्फीयर बोलते हैं। क्या फाउंड होते हैं यहाँ पे? इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल्स या आयनाइज्ड पार्टिकल्स जो है इसी लेयर में आपके फाउंड होते हैं। कहाँ पे? एंड टेम्परेचर इस लेयर में क्या होता है, उल्टा होता है, यहाँ पे टेम्परेचर इंक्रीज होता है जैसे जैसे हाइट बढ़ती है, ठीक। ये क्या करता है, ये लेयर रिफ्लेक्ट बैक करता है किन वेव्स को, रेडियो वेव्स को। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। There are number of ionic layers in this sphere. इसमें बहुत सारे कैसे आयंस के लेयर्स हैं, कौन कौन से, D layer, E layer, F layer, G layer, ठीक है। बहुत सारे आयनिक लेयर्स हैं इस जो है आयनोस्फीयर में। तो आयनोस्फीयर क्या है, 80 से 640 किलोमीटर तक एक्सटेंड करता है। इसमें इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल्स या हम कहेंगे आयनाइज्ड पार्टिकल्स जो है प्रेजेंट होते हैं और इसी वजह से इसको क्या बोलते हैं, आयनोस्फीयर। टेम्परेचर इंक्रीज होता है किसके साथ, इंक्रीजिंग हाइट के साथ, ठीक है। ये किन वेव्स को रिफ्लेक्ट बैक करता है, रेडियो वेव्स को। बाकी की जो इनमें डिटेल्स है, जो आयनिक लेयर्स हैं और जो हमारा नेक्स्ट लेयर बचा है एक्सोस्फीयर, उसको हम नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे। आज का सेशन यहाँ पे एंड करता है। I hope आपको समझ में आया होगा। कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अभी तक अगर आपने चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कीजिए, बेल बटन को प्रेस करना ना भूलिए। Thank you so much for watching.